Exercise 1.3, express the binary numerals in decimal numbers. एक एग्जांपल ले लेते हैं 111। अगर बेस हम लोग ने 10 कंसीडर किया है तो इसको 111 बोल सकते हैं, लेकिन अगर बेस हम लोग ने 10 कंसीडर नहीं करके 2 कंसीडर किया है तो ये 111 नहीं है, कितना है इसको एक्सपांड करके देखते हैं, ठीक है। तो ये 1 इंटू बेस कितना कंसीडर किया हम लोग ने 2, इसके बाद कितना डिजिट से 1 इंटू तो two the power two plus फिर 1 into two to the power, इसके बाद कितना डिजिट है 1, तो यहाँ पे पावर 1 आएगा, फिर लास्ट में कितना आएगा 1, तो two to the power two four into one four plus two to the power one two into one two plus one, तो कितना आ गया 7। मतलब 111 डेसिमल सिस्टम में कितना हो जाता है 7, ठीक है। सारा क्वेश्चन एकदम इजी है, बस हम लोग को बेस में 10 के जगह में 2 लेना है और बस एक्सपांड करना है। एक्सपांड करने के बाद आप देख सकते हो 1 0 1 0 1 0 1 डेसिमल में कितना है इसका मीनिंग 85, ठीक है। Next question, write the following numerals in binary. पहले फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का देखते हैं। ये जो 45 बोल रहे हैं हम लोग, ये कौन सा सिस्टम का है? ये डेसिमल सिस्टम का है, यानी कि इसका बेस कितना है 10 है। इसका बेस 10 है इसलिए तो इसको 45 बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इसको एक्सपांड करेंगे तो ऐसा होगा 4 into ten to the power, इसके बाद कितना डिजिट है 1 प्लस फिर 5, 4 टेन ज़ा फोर्टी प्लस 5 कितना हो गया 45। लेकिन हमें इसको बाइनरी सिस्टम में कन्वर्ट करना है और बाइनरी सिस्टम में बेस कितना होता है 2 है, मतलब बाइनरी सिस्टम में 45 को कैसे लिखेंगे ये हम लोग को दिखाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, बेस कितना है 2, सिंपली हम लोग 2 से डिवाइड करते जाएंगे, ठीक है। 2 टू ज़ा फोर, फिर टू टू ज़ा फोर, फाइव में से फोर गए तो 1 बचा और रिमाइंडर को यहाँ पे लिख दिया। टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर कुछ भी नहीं मतलब जीरो। टू फाइव ज़ा टेन, रिमाइंडर वन बचा। टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर वन, टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर जीरो, टू जीरो ज़ा जीरो और फिर 1 रिमाइंडर। और ये वाला जो होता है ये यूनिट प्लेस का होता है, ठीक है। तो इसको कैसे लिखेंगे, ऐसा लिखेंगे, इस ऑर्डर में लिखेंगे, यानी कि 45 बाइनरी में कितना होता है 1 0 1 1 0 1। ये फर्स्ट वाला यूनिट प्लेस में क्यों होता है, इसके लिए एग्जांपल ले लो। फॉर एग्जांपल 44, तो 2 से डिवाइड करना स्टार्ट करो, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर जीरो, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर जीरो, टू फाइव ज़ा टेन, वन रिमाइंडर, टू टू ज़ा फोर, वन रिमाइंडर, टू वन ज़ा टू, फिर जीरो रिमाइंडर, टू जीरो ज़ा जीरो, फिर 1 रिमाइंडर। अभी इसको हम लोग ऐसा तो नहीं लिख सकते ना कि 0 0 1 1 0 1, ठीक है, इसका कोई मतलब ही नहीं है, आगे आगे जीरो का कोई मतलब ही नहीं है, इसलिए ये हमेशा यूनिट प्लेस में होता है, ठीक है, इसीलिए ऐसा लिखते हैं हम लोग 1 0 1 1 0 0।
बाकी सारा क्वेश्चंस भी ऐसा ही है, एकदम इजी है, आप ध्यान से देखोगे तो आराम से कर पाओगे, ठीक है। Next question, express in decimal. पहले फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा इजी है, कैसे करना है। वन इंटू बेस है एट टू द पावर वन के बाद कितना डिजिट है, वन टू थ्री, तो यहाँ पे थ्री आएगा, प्लस वन इंटू फिर base eight to the power one के बाद कितना डिजिट है, वन टू, तो टू आएगा, plus six into eight to the power six के बाद कितना डिजिट है, वन प्लस फाइव, तो कितना हो जाएगा ये one into eight to the power three कितना होता है, five one two plus one into eight to the power two sixty four plus six into eight to the power one eight plus five, ये होगा five one two plus sixty four plus forty eight plus five. अब इसको ऐड करो, six fourteen nineteen one carry two eight twelve two one carry one और फाइव सिक्स, ये डेसिमल में कन्वर्ट हो गया। बाकी सारा वन टू सेवन क्वेश्चंस भी सिमिलर ही है, एकदम इजी है, आराम से कर पाओगे आप। अभी एट नंबर क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे सी और डी का मतलब क्या है बस यही जानना है, तो इजीली सॉल्व हो जाएगा ये क्वेश्चन भी। टोटल कितना डिजिट्स हम लोग के पास, जीरो टू नाइन, तो ए का मतलब कितना होगा टेन, यानी कि nine plus one ten. Similarly B का मतलब कितना होगा nine plus two, A B nine plus two eleven. अब सी का मतलब कितना होगा nine plus A B C three, nine plus three यानी कि ट्वेल्व। अभी डी का मतलब कितना होगा nine plus A B C D यानी कि फोर, नाइन प्लस फोर कितना होगा थर्टीन। तो जब हम लोग एक्सपांड करेंगे सी के जगह में कितना लिखना पड़ेगा नाइन प्लस थ्री यानी कि twelve, twelve into sixteen to the power two plus D का मतलब कितना है thirteen into sixteen to the power one plus two. अभी ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन स्क्वायर कितना होता है two fifty six plus thirteen into sixteen plus two. अभी टू फिफ्टी सिक्स को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो, यह आ जाएगा फाइव वन टू और यह आ जाएगा two five six two seven zero three यानी कि थ्री जीरो सेवन टू प्लस अभी सिक्सटीन और थर्टीन मल्टीप्लाई करो, यह आ जाएगा फोर्टी एट, यह आ जाएगा सिक्सटीन एट जीरो टू यानी कि टू जीरो एट प्लस टू। अभी ten twelve one carry seven eight two और यहाँ पे आएगा थ्री यानी कि three two eight two decimal system में। Therefore बाकी सारा क्वेश्चंस भी वैसा ही है, एकदम इजी सा है, आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी एकदम ज़्यादा इजी है। बोला है write all the numbers from one to hundred in binary. ये वन कौन सा बेस में है, टेन में, हम लोग को इसी को बेस टू में एक्सप्रेस करना है। तो क्या करना है, बस सिंपल सा डिवाइड करना पड़ेगा आपको। टू जीरो ज़ा जीरो वन रिमाइंडर, ठीक है। मैंने कुछ कुछ नंबर सॉल्व कर दिया है, बाकी सारा आप कर लेना, ठीक है। जैसे कि ये वाला 95 बेस टेन में है, अगर इसको हम लोग बाइनरी में एक्सप्रेस करेंगे तो ऐसा आएगा। सिंपली आपको बस टू से डिवाइड करते जाना है जब तक यहाँ पे जीरो नहीं आता है, ठीक है। तो आराम से आपको ये मिल जाएगा। जस्ट आपको टू से डिवाइड करते जाना है जब तक यहाँ पे जीरो नहीं मिलता है, ठीक है, तो आपको ये वाला मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है write all the numbers from one to thirty in base three. तो ये भी बहुत ईजी है, मैं कुछ नंबर कर देता हूँ, जैसे कि ट्वेंटी फाइव हम लोग को बेस थ्री में कन्वर्ट करना है ना, तो आपको थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, वन रिमाइंडर, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू रिमाइंडर, थ्री जीरो ज़ा जीरो, टू रिमाइंडर, जीरो आ गया ना, बस यहीं पे रुकना है हम लोग को। मतलब जो ट्वेंटी फाइव है वो बेस थ्री में कितना होता है, टू टू वन। जैसे ट्वेंटी नाइन को भी देख लो आप, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, टू रिमाइंडर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, जीरो रिमाइंडर, थ्री वन ज़ा थ्री, जीरो रिमाइंडर, थ्री जीरो जीरो, वन रिमाइंडर। तो जीरो आ गया, यहीं पे रुकना है। तो हम लोग को ट्वेंटी नाइन बेस थ्री में कितना मिलता है, वन जीरो जीरो टू। बाकी बाकी नंबर्स आप सॉल्व कर सकते हो इजीली, ठीक है। Next question, express in binary numerals. ये जो वन टू दिया है ये बेस थ्री में है, तो पहले हम लोग को बेस टेन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसको ऐसा करना पड़ेगा, one into three to the power one plus two, तो one into three three plus two कितना हो गया, फाइव। यानी कि वन टू बेस टेन में कितना होता है, फाइव। अभी इसको हम लोग को बेस टू में कन्वर्ट करना है क्योंकि बाइनरी मतलब बेस टू, और इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, जो फाइव है इसको टू से डिवाइड करना पड़ेगा। टू टू ज़ा फोर, वन रिमाइंडर, टू वन ज़ा टू, जीरो रिमाइंडर, टू जीरो ज़ा जीरो, वन रिमाइंडर। यहाँ पे जीरो आ गया ना, बस यहीं पे रुकना है हम लोग को। तो कितना मिला हम लोग को, वन जीरो वन। ये भी ऐसा ही है, पहले हम लोग को बेस टेन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर बेस टू में। बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, one into three to the power two plus two, ये हो गया नाइन प्लस टू अलेवन। अभी इसको बेस टू में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को टू से डिवाइड करना पड़ेगा। टू फाइव ज़ा टेन, वन रिमाइंडर, टू टू ज़ा फोर, वन रिमाइंडर, टू वन ज़ा टू, जीरो रिमाइंडर, टू जीरो ज़ा जीरो, वन रिमाइंडर। जीरो यहाँ पर आ गया, बस रुकना है यहीं पे। तो कितना मिलता है, वन जीरो वन वन, ठीक है।
ये भी ऐसा ही, ये बेस फोर में पहले हम लोग को बेस टेन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सिंपल सा है, four into four to the power two plus one into four to the power one plus four, यह आ गया sixty four plus four plus four, यह आ गया सेवेंटी टू। अभी इसको बेस टू में कन्वर्ट करना है तो सेवेंटी टू को टू से डिवाइड कर दो। टू थर्टी सिक्स सेवेंटी टू, zero carry, two eighteen ज़ा थर्टी सिक्स, जीरो रिमाइंडर, टू नाइन ज़ा एटीन, जीरो रिमाइंडर, टू फोर ज़ा एट, वन रिमाइंडर, टू टू ज़ा फोर, जीरो रिमाइंडर, टू वन ज़ा टू, जीरो रिमाइंडर, two zero zero one remainder. तो यहीं पे रुकना है। तो कितना मिलता है हम लोग को, one zero zero one zero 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 in base two. Next question भी वैसा ही है, एकदम इजी सा है। Next question, arrange in ascending order. ये बाइनरी में है, पहले हम लोग ने डेसिमल में कन्वर्ट किया, फिर डेसिमल से हम लोग ने कंपेयर किया। सबसे छोटा ये है ट्वेंटी नाइन, फिर फोर्टी थ्री और फिर फिफ्टी वन, तो ये मिल जाता है। सिमिलरली ये भी ऐसा किया, बाइनरी से पहले डेसिमल में कन्वर्ट किया और फिर देखा यहाँ से सबसे छोटा कौन है, ये सबसे छोटा है एट फिफ्टी थ्री, फिर एट्टी फाइव और फिर वन वन सेवन, ठीक है। Next question, express in decimal fraction, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। ये बाइनरी में है, हम लोग को डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, one into two to the power one plus zero plus one by two to the power one. अगर ये डेसिमल सिस्टम होता तो यहाँ पे टू के जगह में टेन होता है, लेकिन ये बाइनरी है इसलिए यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा हम लोग को। One by two to the power one plus zero plus one by two to the power three plus one by two to the power four. ये वन इंटू टू टू आएगा, ये तो हाफ है और ये जीरो हो जाएगा, ये one by eight plus one by sixteen. आप एक काम करते हैं, ऊपर और नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। इससे क्या होगा, फोर टू ज़ा एट, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड। अब ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव मिलेगा ना। टू इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव करने से ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। अब इधर भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर नीचे, तो कैसा होगा ये, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, टू टू ज़ा फोर, टू ट्वेल्व पॉइंट फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव।
अभी फिर से 12.5 को 2 से डिवाइड करो तो कितना मिलेगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर पॉइंट है टू टू ज़ा फोर, वन कैरी वन और जीरो टेन हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन। तो नेक्स्ट लाइन में हम लोग को क्या मिलेगा, two plus one by two plus ये होगा twelve point five by hundred plus six point two five by hundred. अब ये दो जीरो के लिए डेसिमल दो डिजिट लेफ्ट साइड मूव करेगा, यानी कि डेसिमल यहाँ पे आएगा और यहाँ पे भी दो जीरो है नीचे, इसलिए डेसिमल टू डिजिट मूव करेगा, मतलब यहाँ पे मूव करेगा। तो टू प्लस ये हाफ कितना होता है, पॉइंट फाइव प्लस ये हो जाएगा point one two five plus ये हो जाएगा point zero six two five. अभी पॉइंट के बाद कितना डिजिट है, फोर, यहाँ पे थ्री एक जीरो पुट कर देते हैं और यहाँ पे वन है तो थ्री जीरोस पुट कर देते हैं, ठीक है। तो अब क्या मिलेगा, two point zero zero five zero five two seven हो गया, फिर जीरो टू एट और फाइव सिक्स हो गया, मतलब two point six eight seven five. मतलब ये बाइनरी में है इतना और डेसिमल में कन्वर्ट करने पे ये मिलेगा हम लोग को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिमिलर है, ये बाइनरी में है, हम लोग को डेसिमल में कन्वर्ट करना है। एक्सप्रेस करेंगे तो ऐसे मिलेगा हम लोग को। अभी क्या करते हैं, ऊपर और नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इससे क्या होगा, फोर टू ज़ा एट, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड। अभी ट्वेंटी फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना मिलेगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में एट प्लस टू कितना हो गया, टेन प्लस हाफ मतलब कितना है, point five plus twelve point five by hundred. अब ये दो जीरो के लिए डेसिमल यहाँ पे मूव करेगा तो क्या मिलेगा, ten plus point five plus point one two five. अभी पॉइंट के बाद कितना डिजिट है, थ्री डिजिट्स, तो यहाँ पे भी दो जीरो लगा दो, ऐड करने में ईजी होगा। तो टेन पॉइंट जीरो प्लस फाइव कितना होगा, five, zero plus two, two, five और वन, सिक्स हो गया। तो डेसिमल में हम लोग को इतना मिलेगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, if a binary number ends with two zeros so that its decimal expansion is divisible by two to the power two. तो सबसे पहले एक बाइनरी नंबर मान लेते हैं, let k equal to B one B two B three dot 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 B n minus two B n minus one B n, और बोला है एंड्स विथ टू जीरोस, तो यहाँ पे दो जीरोस लिख देते हैं। अभी इसका डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होगा, सबसे पहले इसको लिख लेते हैं B n into two to the power. अभी यहाँ पे कितना सारा डिजिट्स है, एन माइनस वन डिजिट्स है, और यहाँ पे कितना सारा डिजिट्स है, दो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एन प्लस वन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे एन प्लस वन आएगा, ठीक है। फिर प्लस अभी इसको लिखेंगे B n minus one into two to the power, अब यहाँ पे कितना सारा डिजिट्स है, एन माइनस टू डिजिट्स है, और यहाँ पे कितना सारा डिजिट्स है, प्लस टू, तो minus two plus two cancel होकर क्या आएगा, एन आएगा, यानी कि यहाँ पे एन आएगा। प्लस अभी इसको लिखेंगे b n minus two into two to the power. अब यहाँ से क्लियरली दिख रहा है हम लोग को ये एन प्लस वन है फिर एन हो गया, यानी कि एक एक करके कम हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन माइनस वन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट में क्या आएगा, n minus two, n minus three, ऐसा करके आएगा, ठीक है। प्लस डॉट डॉट डॉट, ठीक है, b three into two to the power, अब यहाँ पे कितना सारा डिजिट है, चार डिजिट है, plus b two into two to the power, अब यहाँ पे कितना सारा डिजिट है, three, plus b one into two to the power two plus zero into two to the power one plus zero, ठीक है। अभी divisible by two to the power two बोला है ना, तो हम लोग two to the power two common लेने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, ये हुआ b n into two to the power n plus one, यहाँ पे माइनस टू करेंगे और यहाँ पे प्लस टू करेंगे, ठीक है। छोटा क्लास में पढ़ा ही होगा ना, अगर बेस सेम हो गया ना तो पावर क्या होता है, एट होता है, है ना, यानी कि ये वाला पावर और ये वाला पावर एड हो जाएगा, n plus one minus two plus two, तो minus two plus two cancel हो गया, फिर से यही मिलेगा ना हम लोग को, वापस फिर से यही मिलेगा कि नहीं, ठीक है। तो ऐसा लिख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम लोग ऐसा लिखेंगे two to the power n minus two into फिर two to the power two, minus two plus two होगा कैंसिल हो गया, फिर से सिर्फ एन ही बचेगा ना, ठीक है। Plus b n minus two into two the power n minus one minus two into फिर टू, ठीक है, plus dot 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 plus b three into two to the power four minus two फिर प्लस टू करते हैं, ठीक है। अभी b two into two to the power three minus two और फिर प्लस टू करते हैं, ठीक है। और लास्ट में ये बचा b one into two to the power two, यहाँ पे तो already two to the power two है तो कुछ नहीं करने का ज़रूरत है, ठीक है। और ये तो जीरो जीरो हो जाएगा। अभी ये सब two to the power two common ले लो, ठीक है। तो अगर यहाँ से two to the power two common ले लिया तो यहाँ पे क्या बचेगा, b n into two to the power n, ये क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, प्लस इसको कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या होगा, b n minus one into two to the power n minus two plus ये वाला कॉमन ले लिया, b n minus two into two to the power n minus three plus dot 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 plus b three into two to the power two, इसको तो ऑलरेडी कॉमन ले लिया, plus b two into two to the power one, ये तो ऑलरेडी कॉमन ले लिया, प्लस बी वन, ठीक है। Therefore k is divisible by 2 to the power 2। ऐसा क्यों लिख सकते हैं, मैं समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। फॉर एग्जांपल Is 16 divisible by 8? अभी देखो 16 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 2 इंटू एट। यहाँ पे 16 का फैक्टर 8 है कि नहीं, 8 एक फैक्टर है 16 का, तो 16 इज डिविजिबल बाय 8। और दूसरा एग्जाम्पल देख लो, इज 21 डिविजिबल बाय 7। 21 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 3 इंटू सेवन। यहाँ पे 21 का फैक्टर एक 7 भी है कि नहीं, यानी कि 21 7 से डिविजिबल होगा। सिमिलरली यहाँ पे देखो के का factor to the power 2 भी है कि नहीं, यहाँ पे दो फैक्टर है, एक तो ये फैक्टर है और दूसरा ये फैक्टर है के का, ठीक है। तो यहाँ पे two to the power 2 के का एक फैक्टर है, इसलिए के 2 टू the power 2 से डिविजिबल होगा, ठीक है। Hence any binary number which ends with 2 zeros will be divisible by 2 to the power 2. ये नहीं चाहिए। क्वेश्चन नंबर 9 भी क्वेश्चन नंबर 8 जैसा ही है, एकदम इजी है। जस्ट यहाँ पे हम लोग 2 टू the power 3 common लेंगे और कॉमन लेने के बाद हम लोग को ये मिलेगा, मतलब 2 टू the power 3 के का एक फैक्टर है कि नहीं, के का एक फैक्टर है मतलब के 2 टू the power 3 से डिविजिबल हो जाएगा। Question number 10, identify the even and odd numbers. Last में अगर 1 है तो ऑड हो जाएगा और लास्ट में अगर 0 है तो इवन हो जाएगा, बस इतना ही है। Question number 11, express the following in radix fraction of base 6। सबसे पहले रेडिक्स फ्रैक्शन क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं। A fraction in any base other than 10। एक एग्जांपल ले लेते हैं, 0.5625 बेस 10 में, ठीक है। तो अभी इसको बेस 6 में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इसको कैसे कन्वर्ट करते हैं, 0.5625 बेस 6 में कन्वर्ट करना है ना, तो 6 से मल्टीप्लाई करो आप। सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री कैरी किया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, वन कैरी, सिक्स सिक्स ज़ा thirty six and one, thirty seven, three carry, six five ज़ा thirty and three, thirty three. Four digits आगे पॉइंट है तो ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये जीरो नहीं चाहिए। अब ये हुआ नॉन इंटीजर पार्ट और ये हुआ इंटीजर पार्ट। हम लोग को नॉन इंटीजर वाला पार्ट को लेना है, यानी कि 0.375 और फिर 6 से मल्टीप्लाई करना है। सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री कैरी किया, सिक्स सेवन ज़ा forty two and three, forty five, four carry, six three ज़ा eighteen and four, twenty two, three digits आगे पॉइंट है तो यहाँ पे जाएगा। पॉइंट के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं तो इसको रफ कर देते। फिर से ये non integer part, non integer part को कैरी करते हैं, फिर 6 से मल्टीप्लाई कर दिया, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री कैरी, सिक्स टू twelve, thirteen fourteen fifteen, two digits आगे पॉइंट है तो यहाँ पे जाएगा। फिर से डेसिमल के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं।
अब फिर से नॉन इंटीजर पार्ट को कैरी करते हैं, पॉइंट फाइव इंटू सिक्स, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, एक डिजिट आगे पॉइंट है तो थ्री पॉइंट जीरो मिलेगा। अब नॉन इंटीजर पार्ट में जीरो आ गया ना, बस यहीं पे रुकना है, ठीक है। मतलब हमको ये प्रोसेस तब तक करना है जब तक नॉन इंटीजर पार्ट में जीरो ना आ जाए। जीरो आ गया ना, बस इतना ही है। अभी कैसे लिखेंगे हम लोग, इसका मतलब point five six two five base ten को अगर बेस सिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो क्या मिलेगा, point three two one three, point three two one three. इसको रेडिक्स फ्रैक्शन नहीं बोलेंगे क्योंकि इसका बेस टेन है, इसको बोलेंगे रेडिक्स फ्रैक्शन क्योंकि इसका बेस सिक्स है, क्योंकि डेफिनेशन क्या है, a fraction in any base other than ten, ठीक है। सिमिलरली इसका बेस भी कितना है, टेन है, तो हम लोग को इसको बेस सिक्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। सेम प्रोसेस है, थ्री बाई फोर कौन सा बेस है, बेस सिक्स, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करो आप, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, तो नाइन बाई टू मिल गया। नाइन बाई टू को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, कैसे करते हैं, टू फोर ज़ा एट, वन रिमाइंडर, तो जो डिनोमिनेटर है हमेशा डिनोमिनेटर में रहेगा, जो रिमाइंडर है ऊपर चला जाएगा और फोर यहाँ पे आएगा। अब इसको सिंपली ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं, four plus one by two. अभी ये वाला नॉन इंटीजर पार्ट को फिर से लिखो आप, one by two into six, two three ज़ा सिक्स, तो थ्री मिल गया। अभी इधर सिर्फ इंटीजर आ गया ना, नॉन इंटीजर कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो यहीं पे रुकना है। तो आंसर क्या होगा, पॉइंट फिर फोर थ्री। अभी सेकंड को देखो, ये बेस टेन में है, इसको हम लोग को बेस सिक्स में कन्वर्ट करना है और इसी को रेडिक्स फ्रैक्शन बोलते हैं, a fraction in any base other than ten, ठीक है। तो same process, eleven by sixteen into six, two three ज़ा सिक्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ये होगा थर्टी थ्री बाई एट, और इसको कैसे लिखेंगे, eight four one, eight four ज़ा thirty two plus one, thirty three by eight, और इसको ऐसा लिख सकते हैं। फिर से ये वाला नॉन इंटीजर पार्ट को आगे लेके आओ, one by eight into six, two four ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये हो गया थ्री बाई फोर। इसको हम लोग zero plus three by four लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज नहीं कर सकते। अभी फिर से थ्री बाई फोर को आगे लेके आओ, three by four into six, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो क्या मिलेगा नाइन बाई टू। इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ऐसा मिलेगा, यानी कि four plus one by two. भाई फिर से वन बाई टू को आगे लेके आओ, one by two into six, two three ज़ा सिक्स, तो थ्री मिल गया। अब इधर कोई भी नॉन इंटीजर पार्ट नहीं है, तो यहीं पे रुकना है हम लोग को। तो क्या मिलेगा हम लोग को, point four zero four three. अभी थर्ड नंबर, ये बेस टेन में है, हम लोग को बेस सिक्स में कन्वर्ट करना है, तो फिर से फाइव बाई सेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको तो काट नहीं सकते, क्या आएगा थर्टी बाई सेवन। इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करो, सेवन फोर ज़ा twenty eight plus two thirty, इसको ऐसा लिख सकते हैं।
अभी नॉन इंटीजर पार्ट को इधर लिखो, two by seven into six, फिर से काट नहीं सकते तो ट्वेल्व बाई सेवन, अभी सेवन वन ज़ा सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व, तो one plus five by seven. अभी फाइव बाई सेवन को यहाँ पे लिखो, ये मिलेगा थर्टी बाई सेवन। इसको लिख सकते हैं four two by seven, four plus two by seven. फिर से टू बाई सेवन को कैरी करो into six, twelve by seven, फिर से one five by seven फिर वन प्लस फाइव बाई सेवन, और फिर से फाइव बाई सेवन को कैरी करो आगे। लेकिन यहाँ पे कुछ पैटर्न दिख रहा है हम लोग को, है ना, ये फाइव बाई सेवन बार बार रिपीट हो रहा है, मतलब ये जो फोर वन फोर वन रिपीट होता जाएगा, ठीक है, यानी कि हम लोग को कैसा मिलेगा, पॉइंट फोर वन बार देना पड़ेगा। Next question, thirteen by sixteen base ten में, इसको हम लोग को बेस सिक्स में कन्वर्ट करना है। Same process, thirteen by sixteen into six, two three ज़ा सिक्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो ये होगा thirty nine by eight, eight four ज़ा थर्टी टू और सेवन बचेगा, इसको हम लोग four plus seven by eight लिख सकते हैं। फिर इसको आगे लेके आओ, seven by eight into six, two four ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, ये होगा twenty one by four, four five ज़ा ट्वेंटी प्लस वन ट्वेंटी वन, इसको five plus one by four लिख सकते हैं। अभी one by four into six, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो थ्री बाई टू मिलेगा, टू वन ज़ा two plus one three by two, one plus one by two. अभी इसको आगे लेके आओ, one by two into six, two three ज़ा सिक्स, थ्री मिल गया। अब इधर कोई भी नॉन इंटीजर पार्ट नहीं, तो ये भी रुकना है, तो क्या मिलेगा हम लोग को, point four five one three. Question number twelve भी एकदम ईजी है, इसको हम लोग को रेडिक्स फ्रैक्शन में चेंज करना है, ठीक है। और बेस फाइव, पहले एक काम करते हैं, ये जो टू वन फोर है ये तो बेस टेन में है ना, इसको हम लोग पहले बेस फाइव में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इसको बेस फाइव में कन्वर्ट करने के लिए फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा कि नहीं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव टू ज़ा टेन, फोर रिमाइंडर, फाइव एट ज़ा फोर्टी, टू रिमाइंडर, फाइव वन ज़ा फाइव, थ्री रिमाइंडर, फाइव जीरो जीरो, वन रिमाइंडर, तो क्या मिलेगा हम लोग को, वन थ्री टू फोर। अभी ये जो नॉन इंटीजर पार्ट है इसको बेस फाइव में कन्वर्ट कर देते हैं। इसको बेस फाइव में कन्वर्ट करने के लिए same process, point three five into five, five five twenty five, two carry, five three fifteen, sixteen, seventeen, one point seven five. अभी नॉन इंटीजर पार्ट को कैरी करो आप, point seven five into five, five five twenty five, two carry, five seven thirty five, thirty six, thirty seven, three point seven five. फिर से पॉइंट सेवन फाइव को कैरी करो, फाइव फाइव ज़ा twenty five, two, five seven thirty five, thirty six, thirty seven. फिर से पॉइंट सेवन फाइव को कैरी करो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू, सेम मिलेगा, है ना। फिर से पॉइंट सेवन फाइव को कैरी करो, यानी कि एक यानी कि ये जो थ्री है रिपीट होता ही जाएगा। तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं? पॉइंट वन थ्री बार, क्योंकि थ्री रिपीट होते जाएगा ना। इसका मतलब two one four point three five base ten को हम लोग बेस फाइव में कैसे लिख सकते हैं? ये जो इंटीजर वाला पार्ट है इसका कितना आता है वन थ्री टू फोर पॉइंट, फिर ये नॉन इंटीजर पार्ट का कितना आता है वन थ्री बार, ठीक है, बेस फाइव में।